Hello friends, welcome back to my channel. So guys, आज की जो वीडियो है उसका टाइटल आपने देख लिया है कि टाइटल से मैं क्या आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपका जो फाउंडेशन है, बेस है, उसको आप फ्लॉलेस कैसे दिखा सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों की, लड़कियों की शिकायत होती है कि उनका जो बेस है वो फ्लॉलेस नहीं लगता, नेचुरल नहीं लगता, केकी हो जाता है, ड्राई हो जाता है और लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता। कुछ देर बाद जो उनका फाउंडेशन है वो ग्रे हो जाता है। सो ये सारी चीज़ों के सॉल्यूशन आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी। अगर आप छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे ना तो ट्रस्ट मी आपका बेस भी फ्लॉलेस होगा मेरे बेस की तरह। सो या अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, it means a lot to me. And yeah without wasting any more time let's get started.
So guys, मेरा चेहरा एकदम क्लीन है, मैंने फेस वॉश कर लिया है। पहला स्टेप यही है कि आपका चेहरा एकदम क्लीन होना चाहिए। सेकेंडली, जो सेकंड स्टेप है वो है मॉइस्चराइज़र लगाना। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का advanced Ayurveda bio morning nectar. इसके ऊपर एक सेपरेट रिव्यू मैं आप लोगों के साथ जल्दी शेयर करूँगी, तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। So moisturiser does two very important things. पहला, ये आपके फेस को मॉइस्चराइज़ करता है ताकि आपकी फाउंडेशन की एप्लीकेशन ईजी हो जाए, इवन हो जाए और आपका जो फेस है वो केकी ना लगे, आपका जो फाउंडेशन है वो केकी ना लगे। इसके अलावा आपको दो मिनट वेट करना है। इसके बाद हम लगाएंगे प्राइमर। प्राइमर क्या करता है, वो आपके पोर्स को फिल इन करता है, आपकी स्किन को स्मूथनेस देता है, लॉन्ग लास्टिंग बनाता है आपके मेकअप को और आपके मेकअप को you know आपकी स्किन को मेकअप के अगेंस्ट प्रोटेक्शन भी देता है। एक बैरियर की तरह बेसिकली प्राइमर एक्ट करता है। इसको लगाने के बाद भी मैं दो मिनट वेट करूँगी। अब मैं करूँगी कलर करेक्शन। जी हाँ, colour correction, colour correctors basically क्या होते हैं, जो भी आपके फेस पे प्रॉब्लम्स होती हैं उनको करेक्ट करने के लिए बने होते हैं। इसके ऊपर एक सेपरेट डिटेल्ड वीडियो मैं कभी लाऊंगी आप लोगों के लिए, आई होप जल्दी। सो, यहाँ पे मैं ऑरेंज कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ। ये मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी के की पैलेट है मेरे पास, cover studio ultra base concealer palette, उसमें एक ऑरेंज शेड है, आ, उसको मैं यूज़ कर रही हूँ जहाँ भी मेरे डार्कनेस है, जैसे मेरे डार्क सर्कल्स हैं हल्के फुल्के ना के बराबर हैं, और माउथ के अराउंड हल्का सा डार्कनेस है, जहाँ भी मुझे लगा मैंने यूज़ किया।
यूजुअली मैं करती नहीं हूँ कलर करेक्शन क्योंकि मुझे नीड नहीं है, मेरा फाउंडेशन एंड कंसीलर से काम चल जाता है। लेकिन for the sake of this video कि इसमें दिखाना था कि आपको वन बाय वन स्टेप कैसे करना है फॉर फ्लॉलेस बेस, तो मैं दिखा रही हूँ। ओके, सो अगर आपको डार्क सर्कल्स ना के बराबर है तो अगर आप ऑरेंज कलर करेक्टर यूज़ नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। ओके, लेकिन यहाँ पे दिखाना है तो मैं दिखा रही हूँ। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, जितनी आपको प्रॉब्लम है उस हिसाब से प्रोडक्ट लेना है। लाइक मेरे को ना के बराबर प्रॉब्लम है तो मैं ना के बराबर ही ऑरेंज कलर, कलर करेक्टर को यूज़ कर रही हूँ और धीरे धीरे बिल्ड कर रही हूँ। एकदम से आपको कोई भी प्रोडक्ट नहीं लगाना होता है, आप उसको धीरे धीरे बिल्ड करो। थोड़ा सा लिया, लगाया, आपको बेसिकली उन जगहों को हाइड करना है, ठीक है। आपको न्यूट्रल करना है अपनी स्किन को। लाइक आपने जहाँ पे आपके कालापन है, आपको उस जगह को ऐसा दिखाना है कि वो आपकी बाकी जो स्किन है उस जैसा आपको बेसिकली इसे बनाना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि जहाँ मेरे कालापन था पहले, दोनों स्किन अलग-अलग लग रही थी, अब वो एक जैसी हो गई है, न्यूट्रल हो गई है। अब मेरे चीक्स का कलर और मेरे अंडर आइज़ का कलर सेम हो गया है। सो कलर करेक्टर ये करता है कि आपकी स्किन को न्यूट्रल कर देता है। That's why we use colour correction. इसके बाद मैं लगा रही हूँ फाउंडेशन। फाउंडेशन के लिए यहाँ पे मैंने लिक्विड फाउंडेशन चूज़ किया है बिकॉज विंटर चल रहा है। सो, यहाँ पे मैंने यूज़ किया लैक्मे इनविजिबल फाउंडेशन SPF 8 और इसमें मेरा शेड है ज़ीरो टू। और सारे ही प्रोडक्ट्स जो मैंने इसमें दिखाए हैं ना वो सारे अफोर्डेबल हैं। आप कुछ भी लेना चाहें तो प्लीज़ आप ले सकते हैं, सारे बहुत अच्छे हैं, मैं बहुत पसंद करती हूँ उन सारे प्रोडक्ट्स को। सो, यहाँ पे मैंने डॉट डॉट करके लगा लिया है, ज़्यादा फाउंडेशन नहीं लगाना है, अदरवाइज़ आपका जो फाउंडेशन है वो बहुत ज़्यादा केकी हो जाएगा और देखने वाले को भी सामने लगेगा कि कितना फाउंडेशन लगाया है। हमें NATURAL LOOK चाहिए, राइट? इसीलिए तो आप ये वीडियो देख रहे हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से फाउंडेशन को ब्लेंड करूँगी और सीमलेसली ब्लेंड करूँगी। और यहाँ पे मैंने एक ब्लेंडर लिया, ब्यूटी ब्लेंडर, और उसको भिगो दिया एक दो मिनट के लिए और फिर निचोड़ दिया। आप चाहे तो फाउंडेशन ब्रश, ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं, it is totally depend on you. और नेक पे भी मैं इसको ड्रैग कर लूँगी थोड़ा बहुत, ठीक है। अ, और इसके अलावा आपको बहुत हल्के हल्के हाथों से काम करना है, लाइक डैब डैब करना है, रगड़ना नहीं है। क्यों? अगर आप रगड़ेंगे तो आपका जो फाउंडेशन है उस जगह से निकल जाएगा, तो आपको डैबिंग मोशन में करना है जैसे मैं कर रही हूँ। इसके अलावा एक एडवाइस मैं आपको यहाँ पे दूंगी कि जब भी आप फाउंडेशन सिलेक्ट करें तो आप अपनी स्किन के हिसाब से करें। लाइक ज़्यादा लाइट मत जाइए, ना ज़्यादा डार्क जाइए। आप एक शेड लाइट जा सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा लाइट जाएंगे तो आपका फाउंडेशन बहुत अजीब लगेगा, ऐसे लगेगा कि आपने पता नहीं क्या सफ़ेद लगाया हुआ है। सेकेंडली वो बहुत जल्दी ग्रे हो जाएगा। हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें अपना फाउंडेशन ग्रे होता हुआ नहीं चाहिए, राइट। तो इसके लिए हमें हमेशा अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही फाउंडेशन लेना है। और अगर आपको चाहिए ब्राइट लुक तो आप एक शेड अप जा सकते हैं, बट उससे ज़्यादा ना ही ना ही जाए तो अच्छा है। ओके, इसके बाद मैं लगाऊंगी कंसीलर। कंसीलर यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का फ़ोटो फोकस कंसीलर। इसमें जो मेरा शेड है वो है मीडियम टॉनी और ये काफ़ी अच्छा फाउंड कंसीलर है। इससे पहले मैं मेबेलिन की यूज़ की आ, करती थी और वो भी अच्छे थे, ये भी अच्छा है। और कंसीलर मैं यहाँ पे लगाऊंगी अंडर आइज़ पे और अपने फोरहेड पे, फोरहेड के बीच पे, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, क्यूपिड बो पे और चिन एरिया पे, और अपनी रिंग फिंगर की हेल्प से मैं इनको ब्लेंड कर लूँगी। आप चाहे तो कंसीलर ब्रश से भी कर सकते हैं, बट इतने सारी चीज़ों की आपको नीड नहीं है अगर आप एक बिगनर हो तो। आपके पास हैं बहुत सारे brushes, that is a different thing, लेकिन अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं लेना चाहते हैं तो आप अपनी रिंग फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं। एंड ट्रस्ट मी, बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है, आपकी फिंगर्स बहुत अच्छे से मेकअप को ब्लेंड करती है। और आप देख सकते हैं कि मैं कैसे कर रही हूँ, मैं रगड़ नहीं रही हूँ, मैं बस डैप डैप कर रही हूँ। आपको इसी तरीके से वर्क करना है जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। कंसीलर क्या करता है कि आपके फेस को हाईलाइट कर देता है, जो भी आपके पॉइंट्स है फेस के उनको हाईलाइट कर देता है, ब्राइटन अप कर देता है, जैसे हमारी अंडर आइज़ को, ब्रिज ऑफ द नोज़ को, फोरहेड को, क्यूपिड बो को, चिन एरिया को, इनको ब्राइट करने के लिए, ताकि जब इन पे लाइट फॉल हो तो ये एकदम ब्राइटन अप लगे। इसके बाद मैं इन सारी चीज़ों को सेट करूँगी और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का compact with S P F forty. ये आपको पर्पल की साइड से मिल जाएगा। मैं यहाँ पे लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकती थी, बट मैंने वो क्यों नहीं किया क्योंकि विंटर का टाइम चल रहा है और हमें इतनी बेकिंग की या लूज़ पाउडर की नीड नहीं है, हमारा काम कॉम्पैक्ट से भी चल सकता है। अगर समर होता तो मैं लूज़ लूज़ पाउडर यूज़ करती, बेकिंग दिखाती आपको, बट मैंने वो नहीं किया है। सो ये आप देख सकते हैं मेरा बेस। सो गाइज़, मैं अब अपना फुल मेकअप करके आप लोगों के सामने आऊँगी और तब आप देखना कि मेरा जो मेकअप है, फेस मेकअप है, वो कितना फ्लॉलेस दिख रहा है। और एक सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगी हाइलाइटर कॉन्टोर के ऊपर कि हमें कॉन्टोर कैसे करना होता है, हाईलाइट कैसे करना होता है, ब्लश कैसे लगाना होता है। ये तीनों चीज़ों के ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैं आपके लिए लाऊंगी। आज की वीडियो यहीं तक के लिए थी।
सो गाइज आई होप आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, और अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड मेरी वीडियो को लाइक करना। It means a lot to me. And आप इस तरीके से बेस करेंगे ना तो आपका फाउंडेशन ज़रूर बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा। और मैंने कुछ चीज़ें अपने चैनल पे शेयर की हुई हैं कि आपको अगर अपनी स्किन को फ्लॉलेस करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं, क्या खाना है क्या नहीं खाना, कैसे स्किन केयर रूटीन करना है, ऐसी बहुत सी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैंने अपने चैनल पे शेयर की हुई है। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ उन वीडियोस को देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। ये बार बार मैं रिमाइंड करवा रही हूँ क्योंकि बहुत से लोग वीडियो देखते हैं और चले जाते हैं, आ, लेकिन आपका एक लाइक और आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, मोटिवेशन है कि मैं आगे आपको और अच्छा कंटेंट दूँ। एंड या मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।